उज्जीवन में आज ही दिन भी हम लोग को फ्लैट एक क्लोजिंग देखने मिल रहा है, जो कि फिफ्टी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी पैसे के अराउंड। स्टॉक देखें तो ऑलमोस्ट आज के दिन पॉइंट वन एट परसेंट का ऊपर की तरफ क्लोजिंग दिया है, जो कि लगभग फ्लैट ही क्लोजिंग है। पास्ट वन मंथ से देखेंगे तो स्टॉक में हम लोग को लगातार नीचे की तरफ गिरावट देखने मिल रहा है। तो क्या फ्यूचर में एक अच्छा खासा टारगेट हम लोग ujjivan small finance bank से एक्सपेक्ट कर सकते हैं? बात करें हम लोग इस वीडियो में। नीचे की तरफ स्टॉक में एक सपोर्ट है जो स्टॉक को होल्ड करके रखा है, जो कि फिफ्टी रुपीज़ का लेवल है। तो किसी ने लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक में इन्वेस्ट कर रखा है या फिर शॉर्ट टर्म के हिसाब से, आप लोग का stop loss around fifty rupees के पास होना चाहिए, क्योंकि अगर एक बार गलती से भी स्टॉक फिफ्टी रुपीज़ का लेवल नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो हम लोग को नीचे की तरफ तेजी से गिरावट देखने मिल सकता है, जो कि लगभग नीचे की तरफ स्टॉक फोर्टी से लेकर थर्टी रुपीज़ तक भी आ सकता है। लेकिन ऊपर की तरफ मोमेंटम कब देखने मिलेगा, देखें तो स्टॉक लगभग एक ऑलमोस्ट एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, जो कि स्टॉक का रेंज है दस रुपए का, जो कि ऊपर का स्टॉक का रेजिस्टेंस लेवल है सिक्सटी रुपीज़ का। इस टेन रुपीज़ के रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो देखेंगे बहुत टाइम से स्टॉक इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। अगर एक बार स्टॉक में सिक्सटी रुपीज़ का ब्रेकआउट आएगा तो ujjivan small finance bank ऊपर की तरफ हम लोग को तेजी से हायर हाई बनाते हुए दिख सकता है, जो कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक हंड्रेड से लेके वन फिफ्टी रुपीज़ तक का भी टारगेट दिखा सकता है। लेकिन कोई फ्रेश बाइंग करने का सोच रहा है तो एटलीस्ट एक सिक्सटी रुपीज़ का लेवल का ब्रेकआउट का वेट करे। तो अगर एक बार स्टॉक सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर निकलेगा तो फिर से एक हम लोग को हायर हाई बनते हुए दिख सकता है, जो कि शॉर्ट टर्म के हिसाब से हम लोग का पहला टारगेट होगा स्टॉक में, जो कि एटी से लेकर हंड्रेड रुपीज़ तक का, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक एक सौ तीस से लेकर एक सौ पचास रुपये तक का भी टारगेट दिखा सकता है ujjivan small finance bank में। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।